नमस्कार साथियों, मैं Drvkray आपको मेरे channel doctor V K Ray homeopathic clinic में बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप? मैं आशा करता हूं कि आप बहुत ही अच्छे से होंगे। आज मैं चर्चा करने वाला हूं jaundice पीलिया के बारे में। तो आज मैं बतलाऊंगा कि पीलिया क्या है, इसके क्या कारण है, क्या लक्षण है, इसके लिए बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन कौन है जिसमें बहुत अच्छा लाभ देता है, इसमें क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, क्या करना है, क्या नहीं करना है, इन सारे चीज़ों पे आज मैं चर्चा करने वाला हूं। तो आज का वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो यदि आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो कृपया वीडियो को पूरा देखें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने के पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं कि यदि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें और यदि चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं तो लाइक और शेयर करें। यह वीडियो एजुकेशन के पर्पज़ से बनाया जा रहा है। इस वीडियो में मैं जो भी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी देने वाला हूं, उस होम्योपैथिक मेडिसिन का इस्तेमाल करने के पहले आपको अपने नज़दीकी होम्योपैथ डॉक्टर से मिलकर ही, परामर्श लेकर ही इसका सेवन करना है। तो आइए जानते हैं jaundice और पीलिया के बारे में कि jaundice पीलिया क्या है। हमारे शरीर में रक्त में जो है बिलीरुबिन की मात्रा 0.8 मिलीग्राम प्रति 100 मिलीलीटर से अधिक हो जाता है, तब हमारे शरीर के नाखून, आंख और त्वचा पीले होने लगते हैं, पेशाब गहरे होने लगते हैं। इस अवस्था को जो है पीलिया बोलते हैं, jaundice बोलते हैं। जिगर के खराबी होने के कारण यह समस्या पैदा होता है।
जब हमारे जिगर के पित्त आंत में न जा कर के सीधे यदि ब्लड में, रक्त में चला जाता है, जिसके कारण हमारे शरीर पीले होने लगते हैं, शरीर जो है पीलापन ज़्यादातर अंग देखने लगता है, जैसे आँख, त्वचा, चेहरा का त्वचा, हाथ का जो है स्किन, ये सब पीले होने लगते हैं। पेशाब गहरा रंग का हो जाता है, पीला रंग का ज़्यादा हो जाता है। अब आइए जानते हैं इसके मुख्य कारण के बारे में। तो मुख्य कारण में जो है मलेरिया, जिगर की खराबी, गरिष्ठ भोजन, ज़्यादा लंबे समय तक यदि जो लोग शराब का सेवन करते हैं, जिसके कारण धूम्रपान के जो है ज़्यादा सेवन करने के कारण, इस्तेमाल करने के कारण, मिर्च मसालेदार चटपटे भोजन, गरिष्ठ भोजन ज़्यादा करने के कारण आदि बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं जिसके कारण जो है उनको यह समस्या देखने को मिल सकता है। यदि कोई संक्रमित व्यक्ति है और उसका इंजेक्शन लगा हुआ नीडल जो है एक स्वस्थ मनुष्य को यदि लगा दिया जाए, जिससे भी जो है उनको यह समस्या देखने को मिल सकता है। आदि बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं जिस कारण के वजह से जो है यह समस्या देखने को मिल सकता है। अब आइए जानते हैं इसके मुख्य लक्षण के बारे में जिसमें पेशेंट को देखने को मिलता है। तो इसमें सबसे पहले उनका जो है त्वचा पीला दिखने लगता है, उनका आंख पीला दिखने लगता है, आंख के जो सफ़ेद हिस्से होते हैं वह पीला दिखने लगता है। हल्का बुखार, थकान और कमजोरी बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। भूख की कमी हो जाता है, उनको भूख नहीं लगता है, पाचन तंत्र गड़बड़ा जाता है, बहुत ज़्यादा कब्ज की समस्या देखने को मिलता है। कभी-कभी रियल कंडीशन में नौजिया और वोमिटिंग भी देखने को मिलता है, उनके शरीर में खुजली हो सकता है आदि बहुत सारे ऐसे लक्षण होते हैं जिनको यह समस्या होता है, उनको यह लक्षण सिम्टम देखने को मिल सकता है।
अब आइए जानते हैं कि jaundice पीलिया के पेशेंट को क्या खाना चाहिए। तो उनको सदा खाना, ताज़ा खाना खाना चाहिए। उनको नारियल पानी का सेवन जरूर करना चाहिए, गन्ने का रस का सेवन करना चाहिए। उनको अनार, पपीता, सेब, हरे पत्तेदार सब्जियों का सेवन करना चाहिए। अब आइए जानते हैं कि उनको क्या नहीं खाना चाहिए। तो उनको गरिष्ठ, मिर्च मसालेदार, चटपटे भोजन से परहेज करना चाहिए, नहीं खाना चाहिए। ये खाने से उनका समस्या और ज़्यादा बढ़ सकता है। उनको ज़्यादा तेलहन, घी, ये सब चीज़ से अवॉइड करना चाहिए, उनको नहीं लेना चाहिए। उनको दूषित पानी, बासी भोजन नहीं करना चाहिए। अब ये जानते हैं कि उनको क्या करना है। तो वह जब भी शौचालय के लिए जाते हैं तो शौच के बाद उनको अच्छे से हैंड वाश करके, साबुन से या हैंड वाश से अच्छे से हाथ को धोकर ही उनको जो है बाहर आना चाहिए शौचालय से। और खाना खाने के पहले भी जो है एक बार साबुन से हाथ धोकर ही उनको खाना खाना चाहिए। उनको शुद्ध खाना, सदा खाना और ताज़ा खाना खाना चाहिए। उनको हल्का हल्का खाना खाना चाहिए, एक ही बार भरदम भरपेट नहीं खा लेना चाहिए। उनको इतना भर खाना खाना चाहिए कि जिससे उनका पाचन तंत्र पे भार न पड़े और उनको ठीक तरीके से जो है हजम हो जाए भोजन जो भी वह खाएं। अब ये जानते हैं कि उनको क्या नहीं करना है। तो उनको बहुत ज़्यादा हार्डवर्क नहीं करना है, परिश्रम नहीं करना है। उनको जो है इसमें ज़्यादा आराम और विश्राम की आवश्यकता पड़ता है। उनको कब्ज, कंस्टिपेशन से दूर रहना है, उनको कब्ज की शिकायत नहीं बनने देना है। अब ये जानते हैं बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में, जो होम्योपैथिक मेडिसिन इस समस्या में बहुत अच्छा लाभ देता है।
तो सबसे पहले उनको सल्फर 200 पोटेंसी में तीन से चार बूंद ड्रेक अपने जीप पे जो है उनको ले लेना है। उनको इसका एक ही डोज सेवन करना है। जब जैसे ही वह ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं तो उनको सबसे पहले सल्फर 200 पोटेंसी में ले लेना है, तीन बूंद डायरेक्ट अपने जीभ पे, फिर इसको नहीं लेना है। यह होम्योपैथिक मेडिसिन को उनको ट्रीटमेंट स्टार्ट करना है। उसके बाद लाइकोपोडियम 200 पावर में इसकी भी तीन से चार बूंद ही डोज रहेगा। इस होम्योपैथिक मेडिसिन को दिन में एक ही बार इस्तेमाल करना है। इसके साथ साथ उनको नक्स का 200 पावर में इसकी डोज भी सेम रहेगा, तीन से चार बूंद उनको रात में इस्तेमाल करना है। इसके साथ साथ जोंडीला सिरप, इसकी डोज रहेगा दस एम एल दो बार, सुबह और शाम। बच्चे को हाफ रहेगा। किसी किसी को रियल कंडीशन में कुछ और लक्षण यदि देखने को मिलता है तो उनके लिए होम्योपैथिक मेडिसिन यदि उनको ये समस्या में बहुत ज़्यादा नोजिया और वोमिटिंग के लक्षण देखने को मिल रहा है तो एपी का 200 पावर में तीन बूंद डायरेक्ट उनको जीभ पे ले लेना है। ऐसा उनको तीन बार करना है, सुबह दोपहर शाम। यदि फिर यह लक्षण ठीक हो जाए तो उनको यह दवाई का लेना बंद कर देना है और जो पहले मैंने आपको बतलाया वो दवाई कंटिन्यू करना है। यदि किसी किसी को जो है पेट के ऊपरी हिस्सा लिवर के एरिया में यदि दर्द हो और दर्द यदि पेट उस एरिया में यदि दबाते हैं, दबाव देते हैं या उस एरिया की ओर लेटते हैं तो उनको आराम मिलता है, तो इस लक्षण में जो है उनके लिए बहुत ही लाभदायक होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसका नाम है ब्रोनिया। ब्रोनिया 200 पार में इसकी डोज भी सेम रहेगा, तीन बूंद ब्रेक अपने जीभ पे जो है उनको ले लेना है। ऐसा उनको तीन बार करना है, सुबह दोपहर शाम। यदि फिर यह दर्द ठीक हो जाए, नहीं मतलब दर्द हो, तब फिर उनको यह दवाई बंद कर देना है। और पहले जो दवाई मैंने बतलाया लाइकोपोडियम, नक्सभम का और जोंडीला सिरप, ये दवाई चलेगा। और ये दवाई जब उनको लक्षण मिले तब लेना है, नहीं तो नहीं लेना है।
यह होम्योपैथिक मेडिसिन आपको होम्योपैथ मेडिकल स्टोर में या ऑनलाइन भी मिल जाएगा। जैसा भी आपको सुविधा लगे उस तरह से आप यह होम्योपैथिक मेडिसिन को खरीद सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों को पास इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। मैं फिर से आप लोगों को कहना चाहता हूं कि यदि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि मैं जब भी इस तरह का वीडियो लाऊं तो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से आप तक यह वीडियो पहले पहुंच पाए। मैं इस तरह का वीडियो हेल्थ से रिलेटेड, होम्योपैथी से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूं। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक पे। तब तक जो है आप अपने हेल्थ को हेल्दी रखें। टेक केयर। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।